दोस्तों zee entertainment का यहाँ पे मैंने चार्ट लगाया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि मार्केट 246 के आसपास फिलहाल ट्रेड कर रही है और आज के लाइव मार्केट में मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। दोस्तों यहाँ पे मैंने वन डे का चार्ट लगाया हुआ है। यहाँ पे आप देखोगे तो मार्केट 255 के आसपास से घटते घटते 242 के आसपास आ गई थी और फिलहाल 246 के आसपास ट्रेड कर रही है। दोस्तों अगर मैं यहाँ वन मंथ का चार्ट लगाऊं तो वन मंथ के चार्ट में आप देखोगे कि यहाँ पे इस साइड पे एक अच्छी खासी ड्रॉप कैंडल बनी, बीच में बेस कैंडल्स बने और यहाँ पे रैली कैंडल बनी। तो हो सकता है इस स्टॉक में अपर सर्किट लगना शुरू हो जाए और बहुत जल्द ये शेयर दो सौ छियालीस रुपए से उठ के दो सौ बावन के आसपास आ जाए। बट यहाँ पे गिरने के भी चांसेस हैं। तो मैं यहाँ पे थ्री मंथ का चार्ट लगा लेता हूँ और यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ कि अभी जिस लेवल पे ये शेयर है ये इसका सपोर्ट है तीन मंथ का। और दोस्तों ये तीन मंथ का सपोर्ट है तो हो सकता है कि अगले थ्री मंथ में ये शेयर आपको अच्छा खासा मूवमेंट दिखाए। यानी कि यहाँ पे पास्ट में मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे 21 नवंबर से 22 दिसंबर तक शेयर में राइजिंग मूवमेंट आई और यहाँ पे 2 दिसंबर तक ये शेयर दो सौ सत्तर रुपए के आसपास चला गया। अगर मैं और पास्ट में जाऊँ तो यहाँ पे आप देखोगे कि 29 सितंबर को ये शेयर दो सौ इक्यावन रुपए के आसपास थी और 7 अक्टूबर को ये शेयर दो सौ तिरासी के हाई को टच कर ली थी। तो दोस्तों यहाँ पे कहने का मतलब एक से दो महीने में इस शेयर में अच्छी खासी मूवमेंट होती है और अभी ये फिलहाल सपोर्ट पे है। आप देखो तो हर जगह यही सपोर्ट भी फिलहाल मुझे देखने को मिल रहा है। सिक्स मंथ के चार्ट में अगर आप जाओगे तो यहाँ पे देखोगे कि सिक्स मंथ से ये कहानी आपको बार बार दोहराती हुई नजर आ रही है। दोस्तों वन ईयर के चार्ट्स में अगर हम जाएं तो यहाँ पे आप देखोगे कि वन ईयर में ये शेयर यहाँ से ऊपर भी गई है और यहीं से नीचे भी आई है। कितना नीचे आई है तो दो सौ सात रुपए तक ये शेयर नीचे आई है। यहाँ पे मैं थ्री इयर्स का चार्ट एनालाइज करूँ, हालांकि डिटेल में एनालाइज करने के लिए समय लगता है, तो आप यहाँ पे देखोगे कि कोरोना की वजह से कुछ मूवमेंट आई थी शेयर में। शेयर जिस लेवल पे है इस लेवल से काफी नीचे थी और एक ऐसा मूवमेंट आया बीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस के आसपास कि यहाँ से शेयर में आपको तेजी दिखाई दी और शेयर तीन सौ सत्तर रुपये के आसपास चली गई थी। तो अगर हम ऑन एवरेज माने तो ये शेयर आने वाले समय में आपको अच्छा खासा रिटर्न्स दे सकती है अगर आप यहाँ पे सही तरीके से काम करो तो। हालांकि अभी हम आरएसआई का चाल देखेंगे। दोस्तों यहाँ पे आप पाएंगे कि शेयर कुछ दिनों से काफ़ी नीचे थी और यहाँ से एक राइजिंग मूवमेंट आरएसआई में भी दिखी है और धीरे धीरे शेयर आगे जा रही है। और अभी मैं बात करूँ तो ये 43 पे है, तो आरएसआई का मूवमेंट 40 से नीचे जब आती है तो आप इसे बाय कर सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए, अभी भी इसे बाय कर सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए फिलहाल। तो आने वाले समय में ये आपको अच्छा खासा रिटर्न्स दे सकती है। दोस्तों अगर मैं बात करूँ फंडामेंटल्स का तो इस शेयर का फंडामेंटल मैंने पहले ही बता रखा है, लेकिन मैं अभी आपको शॉर्ट में एक एक्सप्लेनेशन दे देता हूँ कि यहाँ पे आप देखोगे तो ये शेयर 52 वीक में दो सौ रुपये का लो बनाया था और तीन सौ उनसठ रुपये का हाई बनाया था। वॉल्यूम की अगर बात करें तो बहत्तर लाख तैंतीस हजार छः सौ बिरासी के वॉल्यूम में फिलहाल ये शेयर ट्रेड हो रही है। दोस्तों इसका earning per share seven point two nine percent का है, पीई thirty three point eight three percent का है, पीबी two point one nine rupees का है और फेस वैल्यू वन की है। पीबी two point one nine percent की है और फेस वैल्यू वन की है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये शेयर डिविडेंड भी देती है और इसका डिविडेंड यील्ड one point two two percent है। बात करें बुक वैल्यू पर शेयर की तो एक सौ तेरह रुपये के आसपास की बुक वैल्यू पर शेयर है। सेक्टर पी 20.55 परसेंट की है। दोस्तों प्रमोटर के पास 3.99 परसेंट की शेयर होल्डिंग है। एफआईआई के पास 38.65 परसेंट की शेयर होल्डिंग है। डीआईएस के पास 31.45 परसेंट की शेयर होल्डिंग है और पब्लिक के पास 25.93 परसेंट की शेयर होल्डिंग है। बाकी दोस्तों इसके बैलेंस शीट को चेक करने के लिए आप आई बटन के वीडियो को जरूर देख लें, वहां पे मैंने पूरी तरह से इसका एनालाइज किया हुआ है, आप उसे जरूर देखें। तो दोस्तों कहने का अर्थ ये है कि ये शेयर आने वाले समय में हमें अच्छा खासा डिविडेंड भी दे सकती है और इसमें अगर आप यहाँ पे पोजीशन बनाते हो, एक तेजी देखने को मिलती है इस शेयर में, तो आने वाले समय में भी ये अच्छा खासा रिटर्न्स दे सकती है। तो यहाँ पे अगर आप पोजीशन बनाते हो तो अगर ये शेयर थोड़ा बहुत डाउन जाए तब भी आपको बाइंग करनी होगी। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, मन में कोई भी सवाल हो तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं ब्रेक के बाद एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, नमस्कार।